हम सभी चाहते हैं हम जो भी खाना बनाएँ सभी उसकी तारीफ़ करें, लेकिन रोज़ाना वाले खाने से हम सभी लोग बोर हो जाते हैं क्योंकि टेस्ट सेम आता है। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसी यूनिक और स्पेशल मसाला जो किसी भी सब्ज़ी, किसी भी खाने में थोड़ा सा डाल दीजिए, ऐसा स्वाद का जादू होगा जो भी आपके हाथ से बना खाना खाएगा वही तारीफ़ करेगा। किसी भी खाने में मसाले का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल होता है। अगर हम घर में मसाले बनाते हैं और उन मसालों को सब्ज़ी में डालें तो उनका स्वाद बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, क्योंकि उसमें ना तो कोई केमिकल का यूज़ होता है और ना ही कोई कलर का यूज़ होता है। हमारे सामने घर में बना होता है वो मसाला। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक बड़ा चम्मच सौंफ लिया है। थोड़ी सी सौंफ मसाले को बहुत टेस्टी बना देती है। और एक चम्मच जीरा लिया है। आठ से सात लाल मिर्च लिया है। यहाँ मैं लाल मिर्च कलर के लिए यूज कर रही हूँ। दस से पंद्रह तेज़पत्ता लिया है।
और लगभग 250 ग्राम धनिया लिया है।
पैन को गैस पे गर्म कर ली हूँ। अब मैं इसमें धनिया डाल रही हूँ और एक मिनट तक इसको रोस्ट करूँगी और एकदम लो फ्लेम पर मैं यहाँ पे रोस्ट कर रही हूँ और बहुत ज़्यादा हमें रोस्ट नहीं करना है। मैं यहाँ पे सिर्फ एक मिनट रोस्ट करूँगी और फिर जीरा और सौंफ डाल रही हूँ। इसे भी मैं एक मिनट तक रोस्ट करूँगी। अब एक मिनट रोस्ट करने के बाद तेज़पत्ता और लाल मिर्च डाल रही हूँ। इसे भी दो मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर रोस्ट कर रही हूँ। अब नमी चला गया है मसाले का। अब मसाला रोस्ट हो गया है। अब मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी। अब इसे प्लेट में निकाल लूँगी और ठंडा होने के लिए रख दूँगी। ठंडा होने के बाद इसे मिक्सर जार में डाल के इसको ग्राइंड कर लूँगी। मसाले को मुझे ठंडा होने के बाद ग्राइंड करना है, गरम नहीं, गरम में ग्राइंड नहीं करना है। पैन मेरा गरम था, उसी में मैं एक स्पून कसूरी मेथी भी रोस्ट कर रही हूँ। इसके लिए ज़्यादा हीट की ज़रूरत नहीं है मुझे। कसूरी मेथी को भी हम उसी प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हमारा मसाला ठंडा हो गया है और इसे मिक्सर जार में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। और अब ये मेरा मसाला रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं, ये जो मसाला मैंने आपको बताया है ये बहुत काम की है। अगर आप, आप इसे एक बार बनाकर रख लीजिए और फिर चाहे किसी भी दाल, सब्जी, भुंजिया, छोले, किसी में भी आप इसे थोड़ा सा डालिए और फिर देखिए कितना बेहतरीन स्वाद आपकी सब्जी में आता है। घर में बने मसाले एकदम हाइजेनिक होते हैं, बिना मिलावट के होते हैं। तो इस तरह से मसाला आप ज़रूर ट्राई करें।
उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर मेरी रेसिपी आपको हेल्पफुल लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, सभी फैमिली और फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye, God bless you and take care.